For more latest videos and updates, please subscribe our channel and hit the bell icon.
Very very good morning Gopal Lucky. आइए जी फटाफट से सेट डाउन करते हैं फिर बेटा आज की क्लास स्टार्ट। तो लास्ट क्लास में हमने अपना चैप्टर सेकंड फिनिश कर लिया था, which was dealing with incorporation of the company. तो अब अपने सिलेबस की अगर बात करें बेटा, तो सिलेबस वाइज हम अपने दो चैप्टर्स यहाँ पर फिनिश कर चुके हैं। इनिशियल के दो चैप्टर्स कवर करने में हमें थोड़ा सा समय जरूर लगता है, बिकॉज हमें लॉ पढ़ने का वो ट्रिक जानना होता है, थोड़ी सी पेस एंड अपना फाउंडेशन बिल्डअप करना होता है। बट अब आप उस लेवल पर पहुंच चुके हो कि मैं कई बार आपको कोई सेक्शन खुद से इंटरप्रेट करने को दे देता हूं और आप खुद भी इंटरप्रेट कर पाते हो। तो आगे ये जो फाउंडेशन हमने ले डाउन किया है पूरे सिलेबस में हमें बहुत ज्यादा हेल्प करेगा और चीजों को इंटरप्रेट करने में हमारी मदद करेगा। तो उसी चीज को दोबारा से पक्का करने के लिए मैंने आपको बताया था आज की क्लास में, इस बैच में अभी तक हमने जितनी भी पढ़ाई करी है वो सारी पढ़ाई हम करेंगे रिवाइज। ऑलमोस्ट हमारे 17 से 18 लेक्चर्स यहाँ पर पूरे हो चुके हैं। तो जितना भी कंटेंट चैप्टर 1 से सेकंड का हमने कवर किया सारी बातें हम कवर करेंगे। तो बेटा चैप्टर 1 हमने स्टार्ट किया था सेक्शन 1 के साथ, एंड चैप्टर सेकंड हमारा जाकर के कौन से सेक्शन पर फिनिश हुआ, सेक्शन नंबर 22। तो सेक्शन 1 से 22 इतनी कवरेज अभी हम कंपनीज एक्ट की कर चुके हैं। सारी बातों को हम यहां पर रिवाइज करने जा रहे हैं। रिवीजन बेटा आप सबके लिए ही हो रहा है, तो आपका पार्टिसिपेशन आज थोड़ा सा और ज्यादा चाहिएगा। तो तैयार हो रिवीजन के लिए? लग तो नहीं रहा, तैयार हो? चलो जी देखते हैं भाई, करते हैं रिवीजन स्टार्ट। तो बेटा हमने अपना चैप्टर नंबर 1 स्टार्ट किया था विच वाज प्रिलिमिनरी, जिसमें आपके सिर्फ दो ही सेक्शन आए थे, सेक्शन 1 टू 2। प्रिलिमिनरी में जो हमारा सबसे पहले सेक्शन नंबर 1 आया था, सेक्शन 1 ने आपको क्या बताया था, उसने इस एक्ट की जानकारी आपको दी थी और उसने कहा था जी इस एक्ट का नाम होगा कंपनीज एक्ट 2013 और ये पूरे के पूरे इंडिया पर करेगा अप्लाई। पर बेटा इस कानून के सारे 470 के 470 सेक्शन एक साथ फोर्स में आए थे या धीरे धीरे फोर्स में आए थे? धीरे धीरे। पार्लियामेंट ने कानून बना तो दिया था, पर पार्लियामेंट ने कानून चलाने की पावर दी थी सेंट्रल गवर्नमेंट को, एंड स्लोली एंड स्टेडीली ये कानून फोर्स में आया। और बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट को ये पावर देकर के पार्लियामेंट ने कहा कि सीजी आपको जब सही लगे आप वो वाला प्रोविजन फोर्स में ला सकते हो। अगली बात बेटा यहां पर हमने जानी थी कि जो हमारा कंपनीज एक्ट है वो कंपनीज पर जो या तो नए वाले कंपनीज एक्ट में बनी है पुराने दोनों पर अप्लाई करता है, पर इंडिया में कुछ ऐसी कंपनीज है जिन पर कंपनीज एक्ट के साथ साथ उनका कोई स्पेशल एक्ट भी अप्लाई कर जाता है। कोई एग्जांपल ऐसी कंपनी का? अरे कोई एग्जांपल ऐसी कंपनी का जिस पर कोई स्पेशल एक्ट लगता है? बैंकिंग, इंश्योरेंस, एनबीएफसी, ये सब उसके एग्जांपल है। तो ऐसी कंपनीज पर कंपनीज एक्ट भी लग रहा है, उनका स्पेशल एक्ट भी लग रहा है। तो अगर कभी भी दोनों कानूनों की बातों में कोई क्लैश आ जाएगा, कंपनी कौन से कानून की बात मानेगी? स्पेशल एक्ट की बात, in that case will prevail. And बेटा लास्टली यहां पर पार्लियामेंट ने जाते जाते सीजी को एक पावर और दे दी कि सेंट्रल गवर्नमेंट अगर आप चाहो तो आप किसी भी बॉडी कॉर्पोरेट के ऊपर कंपनीज एक्ट का कोई भी प्रोविजन अप्लाई कर सकते हो। तो सीजी एक नोटिफिकेशन निकालेगा और वो किसी भी बॉडी कॉर्पोरेट पर कंपनीज एक्ट की कोई भी बात अप्लाई कर सकता है। तो ये सारी बातें बेटा यहां पर आपकी आई थी सेक्शन नंबर 1 की। अगली बात यहां पर हमने जाना था कंपनी का मतलब कि what do we mean by company. तो बेटा कंपनीज एक्ट ने कंपनी को डिफाइन किया था, कौन से सेक्शन में डिफाइन किया था? सेक्शन 2 क्लॉज 20 में। और कैसे डिफाइन किया था? Company means a company incorporated under This act और अंडर द प्रीवियस कंपनी लॉ। तो इसका इंटरप्रिटेशन मैंने कैसे किया था, चाहे आप नए वाले कंपनीज एक्ट में बने हो, चाहे आप पुराने वाले कंपनीज एक्ट की कंपनी हो, क्या दोनों पर नया वाला कंपनीज एक्ट अप्लाई करेगा? डेफिनेटली यस। पर बेटा यहां पर फिर हमने एक तीसरा एग्जांपल लिया था। एग्जांपल के तौर पर हमने कंपनी जानी थी चाइना लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, जो बनी थी चाइना में और उसका इंडिया से कोई लेना देना ही नहीं था, इंडिया में कोई प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं था। ऐसी कंपनी को हम नाम क्या देते हैं? कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया। क्या वो हमारे कंपनीज एक्ट के लिए कंपनी है? नहीं। और उस पर क्या हमारा कंपनीज एक्ट अप्लाई करेगा? नहीं, और कोई जरूरत भी नहीं है। पर बेटा अगर वही company incorporated outside India, India में अपना एक प्लेस ऑफ बिजनेस ओपन कर ले, तो ऐसी कंपनी को हम नाम क्या देते हैं? फॉरेन कंपनी। सवाल आता है जी, क्या फॉरेन कंपनी एक कंपनी है for the purpose of companies act? The answer is no बेटा, वो भी कंपनी नहीं है। और उस पर क्या पूरे का पूरा कंपनीज एक्ट अप्लाई करेगा? नहीं। पर उस पर क्या थोड़ा थोड़ा कंपनीज एक्ट अप्लाई करना बनता है? यस, तो उस पर थोड़ा थोड़ा कंपनीज एक्ट जरूर अप्लाई करेगा। कितना अप्लाई करेगा वो सारी बातें हम अपने बुक के चैप्टर नंबर 11 में यहां पर आकर सीखेंगे। तो बेटा ये हमारा कंपनी वर्ड का इंटरप्रिटेशन आ गया था। और इसके बाद हमने बॉडी कॉर्पोरेट वर्ड का इंटरप्रिटेशन जाना था। तो कंपनी तो हमने पढ़ लिया था सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी में। फिर हमने बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब जाना, दैट इज बॉडी कॉर्पोरेट या कॉर्पोरेशन क्या होता है। तो बता दो बेटा, what do you mean by body corporate? Body corporate includes a company incorporated outside India, but it does not include a cooperative society या any other body corporate which CG may prescribe. क्या बेटा सीजी ने अभी तक किसी को बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन से बाहर किया है? किसको? एशियन डेवलपमेंट बैंक। पर सेंट्रल गवर्नमेंट आप किसको बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन से बाहर नहीं कर सकते? एक कंपनी को बेटा बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन से बाहर नहीं किया जा सकता। तो बेटा ये आपका मतलब आया था बॉडी कॉर्पोरेट। और यहां पर एक, एक और बात हमने जानी, क्या बेटा लॉ मेकर ने आपको बॉडी कॉर्पोरेट एग्जैक्टली क्या होता है क्या वो सिखाया? नहीं, क्योंकि बेटा बॉडी कॉर्पोरेट की जो डेफिनेशन है, कैसी डेफिनेशन है? इंक्लूसिव डेफिनेशन। तो बॉडी कॉर्पोरेट में क्या इंक्लूड होगा लॉ मेकर वो तो बता रहा है, पर वो इसकी एक एग्जॉस्टिव डेफिनेशन आपको नहीं दे रहा। दैट इज इसके अलावा जो भी आपके एक general understanding word body corporate की है वो सारी एंटिटीज तो बॉडी कॉर्पोरेट में आएंगी। अगली बात बेटा यहां पर हमने जानी थी कंपनी के फीचर्स कि जी कंपनी किस लिए बनाई जाती है, उनके फीचर्स क्या हैं। तो एक एक करके यहां पर सारे फीचर डिस्कस किए। सबसे पहला बेटा कंपनी को कंपनीज एक्ट में किया जाता है इनकॉर्पोरेट, और इनकॉर्पोरेशन की वजह से उसको बोला जाता है इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन। कंपनी को बेटा कंपनीज एक्ट के कौन से सेक्शन में इनकॉर्पोरेट किया जाता है? सेक्शन 7। कौन से फॉर्म से? स्पाइस प्लस आईएनसी 32। साथ में क्या कोई डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ते हैं? कौन से डॉक्यूमेंट्स? एक निमोनिक था मैड आप, एम से क्या बना था? मेमोरेंडम, ए से, डी से पहली डिक्लेरेशन कौन दे रहा था? प्रोफेशनल। दूसरी डिक्लेरेशन किसने दी थी? सब्सक्राइबर और फर्स्ट डायरेक्टर ने। और एपी से, ए से क्या बना था? एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस जब तक रजिस्टर्ड ऑफिस एस्टेब्लिश नहीं होगा। और पी से क्या बना था? Particular of subscriber, particular of first director and particular of interest of first director in other entities. तो बेटा ये सारी बात हमने जानी थी चैप्टर नंबर सेकंड में कि इस तरीके से कंपनी को किया जाता है इनकॉर्पोरेट। और इनकॉर्पोरेट होते ही ऑब्वियसली वो एक नेचुरल पर्सन तो नहीं है, it will be incorporated as an artificial person. और वो और मेंबर सेम है या अलग अलग है? ध्यान रखना बेटा, दोनों की सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। तो company carries a separate legal entity और कंपनी के एक परपेचुअल सक्सेशन भी होती है, क्योंकि मेंबर्स में कम, मेंबर्स में go, but company goes on forever. और परपेचुअल सक्सेशन और सेपरेट लीगल एंटिटी की वजह से ही कंपनी के जितने एसेट है कंपनी अपने नाम में होल्ड करेगी मेंबर के नाम में।
अपने ही नाम में कंपनी सारी प्रॉपर्टी होल्ड करेगी, किसी को स्यू करने कंपनी अपने ही नाम में किसी को स्यू भी करती है। अगली बात मैंने यहां पर आई थी कि किसी भी कंपनी में मेंबर्स की लायबिलिटी कैसी होती है? लिमिटेड। ये जनरल स्टेटमेंट है क्योंकि इसकी एक्सेप्शन हो सकती है, क्योंकि कंपनी आप तीन टाइप से बना सकते हो। तो बेसिस लायबिलिटी बेटा तीन टाइप की कंपनी बनाना आपको अलाउड है। कौन कौन सी? Limited by share, limited by guarantee और अनलिमिटेड। तो अगर आपने अनलिमिटेड कंपनी बनाई है वहां पर मेंबर की लायबिलिटी लिमिटेड है, अनलिमिटेड है, वहां पर बेटा लायबिलिटी अनलिमिटेड हो जाएगी। या अगर कभी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट होता है तब भी मेंबर की लायबिलिटी अनलिमिटेड हो सकती है। अगला फीचर बेटा यहां पर आया था आपका कॉमन सील का, बताइए ये फीचर मैंडेटरी है वॉलंटरी है? तो बेटा कॉमन सील का फीचर आपका रहता है वॉलंटरी। अगली बात यहां पर आ गई थी सेपरेट मैनेजमेंट पर बाद में आएंगे, ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर। तो बता दो जी, क्या पब्लिक कंपनी का शेयर फ्रीली ट्रांसफरेबल है, transferable subject to restriction है? फ्रीली। पर प्राइवेट कंपनी का शेयर क्या ट्रांसफरेबल है? बस सब्जेक्ट टू सम रेस्ट्रिक्शंस। अगली बात बेटा यहां पर आ गई थी लिमिटेशन ऑफ एक्शन, कि हर कंपनी के काम करने का एक दायरा होता है जो उसके मेमोरेंडम के ऑब्जेक्ट क्लॉज में लिखा रहता है। कंपनी उस दायरे से बाहर जाकर काम नहीं कर सकती। अगर आपने बाहर जाकर काम किया तो वो ट्रांजैक्शन क्या हो जाएगी? Ultra vires, and ultra vires transactions are void ab initio. Case का नाम बता सकते हो जहां पर ये ले डाउन किया गया था? Ashbury railway carriage and iron company limited versus Ritchie. And finally बेटा यहां पर फीचर आ गया था आपका सेपरेट मैनेजमेंट का, कि कंपनी में जितने भी सारे के सारे काम है हमेशा कौन करेंगे? Directors, unless and until that task is reserve for member. तो कंपनी की सारी पावर्स हमेशा डायरेक्टर्स एक्सरसाइज करते हैं जब तक कि वो काम मेंबर के लिए रिजर्व ना कर दिया जाए। That is act में कभी-कभी आप कुछ काम मेंबर के लिए रिजर्व कर देते हो। बेटा मेंबर के लिए जब भी आप कोई काम रिजर्व करोगे, मेंबर के उन कामों को हम क्या बोलते हैं? बिजनेस। और बिजनेस कितने टाइप के होते हैं? दो। कौन कौन से? ऑर्डिनरी बिजनेस या स्पेशल बिजनेस। ऑर्डिनरी बिजनेस पूरे लॉ में कितने हैं? सिर्फ चार। बाकी सारे मेंबर के बिजनेस कैसे होते हैं? स्पेशल। और इन बिजनेसेस पर अप्रूवल देने के लिए मेंबर क्या पास करता है? ओआर या एसआर। और बेटा ऑर्डिनरी बिजनेस के लिए ओआर और स्पेशल बिजनेस के लिए एसआर। ऐसा कोई भी लॉजिक नहीं है। कोई भी बिजनेस आपका किसी भी रिजोल्यूशन से पास हो सकता है, डिपेंडिंग सेक्शन के अंदर क्या लिखा हुआ है। अगली बात बेटा, ओआर का मतलब क्या होता है या ओआर को पास कब मानेंगे? When votes in favour are more than votes casted against, and SR का मतलब when votes in favour are, बेटा बोलोगे नहीं तो याद नहीं होगा, at least three times the votes casted against. OR या एसआर पास करने के लिए या तो आप मेंबर की जनरल मीटिंग बुला सकते हो, वरना आप मेंबर को चिट्ठी भी डाल सकते हो। मेंबर को चिट्ठी डालने को क्या बोला जाएगा? Postal ballot. या आप मेंबर की जनरल मीटिंग बुलाइए। अगर आपने जनरल मीटिंग बुलाई है, मीटिंग में वोटिंग का पहला तरीका शो ऑफ हैंड्स, दूसरा तरीका पोल और तीसरा तरीका ई वोटिंग। इस तरीके से मेंबर एक कंपनी के अंदर डिसीजन मेकिंग करते हैं। Coming down to director, director भी लॉ के अंदर दो टाइप के रिजोल्यूशन पास करते हैं। या तो वो सिंपल मेजोरिटी से रिजोल्यूशन बाय मेजोरिटी पास करेंगे, या वो पास कर सकते हैं यूनानिमस रिजोल्यूशन। पूरे लॉ में यूनानिमस रिजोल्यूशन सिर्फ कितने कामों के लिए चाहिए? तीन। वरना डायरेक्टर हमेशा मेजोरिटी से ही रिजोल्यूशन पास करते हैं। यूनानिमस रिजोल्यूशन आपका हमेशा बोर्ड मीटिंग में ही पास होगा, पर रिजोल्यूशन बाय मेजोरिटी को आप बोर्ड मीटिंग में भी पास करा सकते हो, वरना चिट्ठी भेजकर भी पास करा पाओगे। डायरेक्टर्स के केस में चिट्ठी भेजने को क्या बोला जाता था? Resolution by circulation. और डायरेक्टर्स अगर चाहें तो वो अपनी पावर्स को डेलीगेट भी यहां पर कर पाएंगे। तो बड़े ये सारे आ गए थे आपके फीचर्स ऑफ द कंपनी।
अगली बात यहां पर हमने जानी थी कि सेपरेट लीगल एंटिटी की थोड़ी सी और चर्चा करी और दो केसेस को यहां पर डिस्कस किया था। पहला केस आया था अभी जहां पर एक पर्सन शूज मैन्युफैक्चरिंग के बिजनेस में था, उसने अपने बिजनेस को कंपनी नाम में ट्रांसफर किया, उसने कंपनी से कुछ कैश लिया, कुछ शेयर्स लिए और कुछ सिक्योर्ड डिबेंचर लिए। कल को जब फ्यूचर में कंपनी वाइंड अप हुई तो जो भी एसेट बेचकर पैसा आया, सेलमन ने कहा जी वो सारा का सारा पैसा मुझे मिलना चाहिए, पर अनसिक्योर्ड क्रेडिटर ने कहा जी we are the real outsider, तो उस पैसे पर पहला अधिकार मेरा होगा। तो बताइए जी पैसा पहले किसे मिलेगा, अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स को या सेलमन जो सिक्योर्ड क्रेडिटर था? सिक्योर्ड क्रेडिटर क्योंकि बेटा सेलमन एंड कंपनी सेम थे, अलग अलग थे? अलग अलग। केस का नाम आ गया Salomon versus Salomon company limited. And lastly बेटा एक और केस देखा था मिसेस बच्चा गुजदार कि आज अगर कुछ फार्मर्स काम करने के लिए अपनी कंपनी इंकॉर्पोरेट कर देंगे तो कंपनी के हाथ में तो एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट है, पर कंपनी जब फार्मर्स को वो income in the form of dividend transfer करेगी तो बेटा क्या उस पर टैक्स आ जाएगा? बिल्कुल, क्योंकि कंपनी और फार्मर्स दोनों अलग अलग है और जब वो इनकम ट्रांसफर हो रही है, इनकम का नेचर ही चेंज हो चुका है, तो यहां पर आपको बिल्कुल टैक्स पे करना पड़ेगा in the case of Mrs Bachcha F Guzdar. और जी कंपनी की जो ये सेपरेट लीगल एंटिटी एक बहुत ही बेहतरीन फीचर है, पर अगर आप इसका मिसयूज करोगे तो लॉ ऐसे केस में कॉर्पोरेट वेल को लिफ्ट भी कर सकता है। तो कंपनी की कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट की जा सकती है या तो अंडर द स्टैट्यूटरी प्रोविजन कि जी कभी-कभी कानून ही आपको कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट करने की इजाजत दे देगा। फॉर एग्जांपल कानून ने इजाजत दी थी सेक्शन थ्री ए में, थ्री ए में क्या लिखा था? हाँ जी, थ्री ए में क्या लिखा था? अगर किसी भी पब्लिक कंपनी में नंबर ऑफ मेंबर सात के नीचे चले गए, प्राइवेट में दो के नीचे चले गए, फिर भी कंपनी काम करती रही कितने टाइम के लिए? छह महीने। तो छह महीने के बाद कंपनी आप जितनी भी लायबिलिटी इनकर करोगे उसके लिए मेंबर हो जाएंगे पर्सनली लायबल। और एक और जगह जहां कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुई थी दैट वाज सेक्शन सेवन का सब सेक्शन सात। बेटा यहां पर कॉर्पोरेट वेल कैसे लिफ्ट हुई थी? हाँ जी, सेवन सब सेक्शन सेवन में कॉर्पोरेट वेल कैसे लिफ्ट हो रही थी? सेक्शन सेवन किस चीज का था? इनकॉर्पोरेशन। तो आज अगर कोई भी पर्सन इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन दे करके कंपनी इनकॉर्पोरेट करता है तो ऐसे केस में बेटा किसी को पावर थी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट करने की, किसको? एनसीएलटी। एनसीएलटी ऐसी कंपनी के अगेंस्ट ऑर्डर पास करके उसकी कॉर्पोरेट वेल को लिफ्ट करके मेंबर को पर्सनली लायबल करा सकता है। तो जी कॉर्पोरेट वेल आपकी लिफ्ट होती है या तो अंडर द स्टैट्यूटरी प्रोविजन या आप कॉर्पोरेट वेल को लिफ्ट कर सकते हैं under the judicial precedent. That is कभी-कभी कुछ केस लॉस के तहत भी कॉर्पोरेट वेल को लिफ्ट कर दिया जाता है। पहला केस यहां पर बना था जहां एक इंसान ने चार कंपनी बनाकर अपनी इन्वेस्टमेंट को स्प्लिट किया और टैक्स बचाने की कोशिश करी, तो इस केस में कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुई। केस का नाम सर दिनशॉ मैनेकजी पेटेड। और दूसरा केस आया था भाई जहां पर एक पर्सन ने एक कंपनी को छोड़ा और कंपनी छोड़ने के बाद उसने अपनी एक और कंपनी इंकॉर्पोरेट करके कंपनी के क्लाइंट सॉलिसिट अवे करने की कोशिश करी ताकि वो कॉन्ट्रैक्ट पर पर्सनली लायबल ना हो पाए। केस का नाम गिलफोर्ड मोटर वर्सेस ऑन। तो बेटा दोनों ही केसेस में क्योंकि आपका इंटेंट मेलाफाइड था, कॉर्पोरेट वेल को किया गया था लिफ्ट। तो बेटा ये सारी बातें आपने डिस्कस करी। इसके बाद अगला टॉपिक जो हमारा आ गया था वो आ गया था टाइप्स ऑफ द कंपनी कि जी कंपनी कितने प्रकार की हो सकती है। तो बेटा पहला क्लासिफिकेशन आपका आ गया था बेसिस रजिस्ट्रेशन। तो बेसिस रजिस्ट्रेशन या तो कोई कंपनी हो सकती है कंपनीज एक्ट में इंकॉर्पोरेटेड कंपनी, या वो कंपनी जैसी एंटिटी हो सकती है, मतलब जो कंपनीज एक्ट की कंपनी तो नहीं है पर दिखती कंपनी जैसी है, जिसको हम कहते हैं स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन, क्योंकि उसे पार्लियामेंट के एक अलग कानून के द्वारा बनाया जाता है। कोई ऐसी एंटिटी का नाम एलआईसी। अगला बेटा यहां पर क्लासिफिकेशन आपका आ गया था basis registration. Basis registration company हो सकती है पब्लिक या प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी को डिफाइन किया गया था सेक्शन टू क्लॉज।
68। कैसे डिफाइन किया गया था जी? Private company means a company having a minimum paid up share capital as may be prescribed and which by its article. तीन बातें आई थी, कौन सी? आर एल पी। आर से क्या बना था? Restricts the right to transfer its shares. L से क्या बना था? Except in OPC limits the number of its members to 200। पर अगर जॉइंट मेंबर है कैसे काउंट करेंगे? सिंगल। और जी 200 के लिमिट में कुछ लोगों को काउंट नहीं किया जाता। किसको काउंट नहीं किया जाता? एक तो प्रेजेंट एम्प्लॉय को और एक पास्ट एम्प्लॉय को। कब काउंट नहीं करेंगे? जब उसे शेयर कब मिला था? जब वो एम्प्लॉय था और जॉब छोड़ने के बाद भी उसने शेयर अपने पास रखा, तब वो 200 के लिमिट में काउंट नहीं होता। एंड फाइनली बेटा पीसी क्या गया था? Prohibits any invitation to the public to subscribe any of its security, कि जी आप कभी भी पब्लिक इशू ला ही नहीं सकते। तो ये आपका प्राइवेट कंपनी का मतलब आया था। और जी इसी ग्राउंड पर लॉ मेकर ने फिर पब्लिक कंपनी को डिफाइन किया था सेक्शन 2 क्लॉज 71। कैसे डिफाइन किया? पब्लिक कंपनी क्या होती है? Which is not a private company and having a minimum paid up capital as may be prescribed. और जी आज अगर आप कोई भी प्राइवेट कंपनी बनाते हो जो किसी पब्लिक कंपनी की होल्डिंग है, तो ऐसी प्राइवेट कंपनी को क्या मान लेंगे? हाँ जी, अगर कोई प्राइवेट कंपनी किसी पब्लिक कंपनी की होल्डिंग है तो प्राइवेट कंपनी को क्या मान लेंगे? वो प्राइवेट ही रहेगी। पर अगर कोई प्राइवेट कंपनी किसी पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी है तो उस प्राइवेट कंपनी को क्या माना जाएगा? एक डीम्ड पब्लिक कंपनी। तो बेटा सारी बातें आपकी आई थी पब्लिक एंड प्राइवेट कंपनी। फिर प्राइवेट कंपनी का फर्दर क्लासिफिकेशन हमने किया था, या तो वो उसकी ओपीसी या वो उसकी स्मॉल या बाकी अदर प्राइवेट कंपनी। तो बता दो बेटा ओपीसी क्या होती है? एक ऐसी कंपनी जिसमें कितने मेंबर होंगे? एक ही मेंबर होगा। फिर बेटा अगली बात यहां पर आ गई थी आपकी स्मॉल कंपनी। स्मॉल कंपनी को डिफाइन किया गया था सेक्शन 2 क्लॉज 85। कैसे डिफाइन किया गया? Small company means a company other than a public company जिसकी पेड अप शेयर कैपिटल, सारी लिमिट्स याद हैं, paid up share capital of which does not exceed rupees 50 lakh और such higher amount as may be prescribed which shall not exceed 10 crore. Finally the prescribed limit is 4 crore and turnover of which as per the profit and loss account of the immediately preceding financial year does not exceed rupees 2 crores or such higher amount as may be prescribed which shall not exceed 100 crore, but finally the prescribed limit is, and जी तीन एस कभी भी स्मॉल हो ही नहीं सकते। कौन से तीन S? Subsidiary holding, section 8 and companies governed by यानी स्पेशल एक्ट, इनको कभी भी स्मॉल कंपनी का दर्जा नहीं मिलेगा। अगला क्लासिफिकेशन बेटा आपका आ गया था basis liability. Basis liability a company can be limited by share. तो बेटा जो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर है वहां पर मेंबर की लायबिलिटी लिमिटेड है, अनलिमिटेड है? लिमिटेड है। और किस पर डिपेंडेंट है? शेयर्स पर। दैट इज अगर उसको शेयर पर कोई पैसा पे करना बकाया है तो वहीं तक मेंबर आपकी लायबिलिटी आएगी। दूसरी होती है आपकी company limited by guarantee, member की लायबिलिटी लिमिटेड है, अनलिमिटेड है? आंसर आना चाहिए, ऐसे मजा नहीं आता। लिमिटेड है, अनलिमिटेड है? लिमिटेड। और किस चीज पर बेस्ड है? गारंटी अमाउंट जो मेंबर कब ला करके देगा? In the event of winding up. And coming down to unlimited company, यहां पर मेंबर की लायबिलिटी लिमिटेड है, अनलिमिटेड है? अनलिमिटेड। और क्या यहां पर बेटा कंपनी का क्रेडिटर डायरेक्टली मेंबर के घर जाकर उसके पर्सनल एसेट को सेल कर सकता है? नहीं जी, ध्यान रखना जी, क्रेडिटर अगर वो अधिकार एनफोर्स कराना चाह रहा है तो उसको वो अधिकार किसके थ्रू एनफोर्स करवाना पड़ेगा? कंपनी के थ्रू ही वो अधिकार एनफोर्स हो पाएगा। तो ये आ गया था बेटा आपका क्लासिफिकेशन बेसिस लायबिलिटी। अगला क्लासिफिकेशन आपका आ गया था basis control. Basis control company उसकी होल्डिंग, सब्सिडरी, एसोसिएट। तो यहां पर सबसे पहले आपने सब्सिडरी कंपनी का मतलब जाना था सेक्शन 2 क्लॉज 87। कैसे डिफाइन किया गया था जी? पहली बात, सब्सिडरी आप हमेशा देखेंगे किसी दूसरी कंपनी के रिलेशन में, और किसी भी कंपनी को सब्सिडरी बनाने के कितने रास्ते होते हैं? अरे कितने रास्ते हैं? पहला रास्ता क्या था? By controlling the composition of board. कब माना जाएगा कि आप किसी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के कंपोजिशन को कंट्रोल करते हो? कब माना जाएगा?
जब आपके पास पावर किस चीज की है, या तो उस कंपनी के सारे या मेजोरिटी डायरेक्टर्स को अपॉइंट या रिमूव करने की, तब माना जाएगा कि आपके पास उसके बोर्ड का कंट्रोल है। या बेटा दूसरा रास्ता क्या था, आप क्या एक्वायर कर लीजिए, मोर देन 50% की टोटल शेयर कैपिटल, नहीं जी, टोटल वोटिंग पावर। तो ध्यान रखिए, टोटल वोटिंग पावर आप होल्ड कर लीजिए, तब जाकर भी वो आपकी सब्सिडरी बन जाएगी। और टोटल वोटिंग पावर के मतलब क्या है बेटा, जब भी कोई जनरल मीटिंग आएगी, किसी के पास कितने वोटिंग राइट है उसको कैसे डिसाइड करेंगे, उसके शो ऑफ हैंड्स के वोट के हिसाब से या पोल के हिसाब से? पोल। और बेटा पोल को कैसे डिसाइड करते हैं, नंबर ऑफ शेयर के हिसाब से या पेड अप वैल्यू के हिसाब से? पेड अप में क्या देखेंगे, इक्विटी या प्रेफरेंस? नॉर्मली सिर्फ इक्विटी पर क्या प्रेफरेंस वाला भी कभी-कभी वहां पर आ सकता है, क्योंकि एज पर सेक्शन 47 प्रेफरेंस वाले को कितने केस में वोटिंग राइट मिलते हैं, चार। कौन से वो चार केसेस थे? सबसे पहला any resolution directly affecting his right, दूसरा रिजोल्यूशन फॉर वाइंडिंग अप, तीसरा रिजोल्यूशन फॉर कैपिटल रिडक्शन। और अगर आपने उसके कितने साल का डिविडेंड नहीं दिया, दो साल का, तो वो सारे के सारे रिजोल्यूशन पर वोट डालेगा। तो प्रेफरेंस वाला भी कभी-कभी आपका वोटिंग राइट में काउंट हो सकता है। और बेटा किसी भी कंपनी को सब्सिडरी बनाना है तो ये सारी पावर्स जो है आपको डायरेक्टली एक्वायर करनी जरूरी है या अपनी किसी और सब्सिडरी के थ्रू भी एक्वायर कर सकते हो। तो बेटा सब्सिडरी के थ्रू भी एक्वायर कर सकते हो, तो सब्सिडरी की सब्सिडरी भी मेरी सब्सिडरी होती है। पर बेटा अगर कोई कंपनी किसी दूसरी कंपनी में कोई शेयर होल्ड कर रही है एज अ ट्रस्टी, तो क्या उसे होल्डिंग सब्सिडरी के रिलेशन के लिए काउंट किया जाएगा? द आंसर इज नो। तो बेटा ये सारी बातें हमने यहाँ पर डिस्कस करी। और यहाँ पर एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन और आई थी कि company includes the word body corporate. तो अगर कोई इंडिया की कंपनी बाहर की किसी बॉडी कॉर्पोरेट के शेयर्स एक्वायर कर ले पचास टके से ज्यादा, तो वो भी उसकी सब्सिडरी कंपनी कहला जाएगी। लास्टली बेटा यहाँ पर आपकी बात आ गई थी लेयर्स ऑफ द कंपनी। तो कुछ प्रिस्क्राइब्ड कंपनीज की नंबर ऑफ लेयर कितने से ज्यादा नहीं हो सकती, दो से ज्यादा। पर बेटा क्या ये बात इंडिया की हर कंपनी पर अप्लाई करती है? नहीं जी, जो आपकी बैंक, एनबीएफसी, इंश्योरेंस और गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं वो लेयर वाले कॉन्सेप्ट से एग्जेम्प्ट है। उसके अलावा जितनी भी कंपनीज है उनकी नंबर ऑफ लेयर दो से ज्यादा नहीं होगी। पर लॉ मेकर ने इनडायरेक्टली आपको तीन लेयर्स ओपन करना अलाउ कर रखा है, अगर वन ऑफ द लेयर किसकी थी, बॉस की। तो बेटा ये सारी बातें हमने डिस्कस करी थी रिगार्डिंग द सब्सिडरी। इसके बाद लॉ मेकर ने होल्डिंग कंपनी को डिफाइन किया। होल्डिंग कंपनी किसी को भी कब मानेंगे, जब दूसरी कंपनी क्या बन जाएगी उसकी सब्सिडरी। एंड फाइनली बेटा यहां पर आपका एसोसिएट कंपनी आ गया था सेक्शन टू क्लॉज सिक्स में। किसी भी कंपनी को एसोसिएट बनाने के लिए आपको उस कंपनी में क्या एक्वायर करना पड़ेगा, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस आपके पास है कब माना जाएगा, जब आपके पास कितनी वोटिंग परसेंटेज है, more than twenty, at least twenty, at least twenty percent की वोटिंग पावर आपके पास होनी चाहिए। या दूसरा तरीका क्या था, आप उसके कौन से डिसीजन को कंट्रोल कर लीजिए, आंसर आंसर कौन से डिसीजंस को, बिजनेस डिसीजन को कंट्रोल कर लीजिए, तब भी माना जाएगा कि वो कंपनी आपकी एसोसिएट है। पर अगर आप उसका कंट्रोल एक्वायर करते जा रहे हो और आपका कंट्रोल पचास टके से टप गया तो उसका एसोसिएट मानेंगे, सब्सिडरी मानेंगे, सब्सिडरी। और ये एक और चीज का ध्यान रखना कि कंपनीज एक्ट के पर्पस के लिए एक और टाइप की कंपनी को एसोसिएट की डेफिनेशन में कवर कर दिया गया है। कौन सी कंपनी, जॉइंट वेंचर कंपनी। तो ये अगर आपने जेवी कंपनी बनाई है वो भी एसोसिएट में कवर्ड है। इसका इंप्लीकेशन बस इतना था कि पूरे कंपनीज एक्ट में अगर कोई भी बात किसी एसोसिएट कंपनी पर अप्लाई करेगी, जेवी कंपनी पर वो बात ऑटोमेटिकली अप्लाई कर जाती है। तो ये आपका क्लासिफिकेशन आ गया था बेसिस कंट्रोल। अगला क्लासिफिकेशन आपका आ गया था बड़ा basis listing. Basis listing a company हो सकती है लिस्टेड या अनलिस्टेड कंपनी। अनलिस्टेड को तो लॉ ने डिफाइन नहीं किया, लिस्टेड को जरूर डिफाइन किया। तो बता दो बेटा लिस्टेड कंपनी का क्या मतलब होता है?
कोई भी कंपनी को लिस्टेड कब मानेंगे? अगर उसके शेयर्स या सिक्योरिटी, अगर उसकी कोई भी सिक्योरिटी किसी भी रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है तो उसे लिस्टेड कंपनी मान लिया जाएगा। हालांकि यहां पर आई थी तीन एक्सेप्शन, ये अभी हमारी पेंडिंग चल रही है, इसको अभी हमने डिस्कस नहीं किया। दिस विल बी डिस्कसिंग कि ये पॉइंट एग्जैक्टली क्या कहना चाह रहे हैं। फिर बेटा लास्टली हमारे आ गए थे कुछ मिसलेनियस क्लासिफिकेशन। मिसलेनियस क्लासिफिकेशन में सबसे पहला हमने जाना था फॉरेन कंपनी। बता दो बेटा फॉरेन कंपनी क्या होती है? कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, जिसका इंडिया में क्या होगा? Place of business. Place of business physical होना जरूरी है, इलेक्ट्रॉनिक भी हो सकता है, खुद का होना जरूरी है, एजेंट का भी हो सकता है, किसी का भी हो सकता है। और यहां पर लॉ मेकर ने फिर इलेक्ट्रॉनिक मोड को डिफाइन किया था। एक छोटा सा निमोनिक हमने बनाया था, क्या? TDS on B to B and B to C, जिसमें टी से क्या बन गया था? Tele marketing, tele commuting, telemedicine, education, information research. D से बना था deposit, subscription in securities, data communication, supply chain management, financial settlement, web based marketing. ये सारी एक्टिविटीज आपकी टीडीएस में कवर हुई। बाकी अगर आप B to B, B to C transaction भी कर रहे हो, ये भी आपका इलेक्ट्रॉनिक मोड में आ जाएगा। पर अगर बेटा बाहर की कोई कंपनी इंडिया आ तो रही है, पर वो इंडिया में आ रही है सिर्फ और सिर्फ इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर के अंदर, और वहां पर आकर वो सिर्फ वहां से पैसा रेस कर कर जा रही है, तो क्या उसे इलेक्ट्रॉनिक मोड में काउंट किया जाएगा? द आंसर इज नो। और उसकी वजह से उसको फॉरेन कंपनी का दर्जा हम नहीं देंगे, उसकी वजह से वो हमारे कंपनीज एक्ट के वो कंप्लायंसेस करने से बच जाएगी। तो ये सारी बातें आपके आ गई थी रिगार्डिंग द फॉरेन कंपनी। अगली बात बेटा यहां पर हमने जानी थी गवर्नमेंट कंपनी। बता दो कोई भी कंपनी गवर्नमेंट कंपनी कब बनेगी? जब सरकार उसमें कितने परसेंट का क्या एक्वायर करे? More than 51, at least 51, at least 51% का क्या होल्ड करे? Total voting power, total share capital. थोड़ा 51% की पेड अप शेयर कैपिटल जब सरकार होल्ड करेगी तब जाकर वो गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगी। तो कोई भी ऐसी कंपनी जिसमें 51% की पेड अप कैपिटल या तो सेंटर के पास है या स्टेट के पास है या मल्टीपल स्टेट्स पर मिलाकर है या सेंटर स्टेट की मिलाकर है, तब उसे गवर्नमेंट कंपनी माना जाएगा। पर अगर गलती से उस गवर्नमेंट कंपनी ने डिफरेंशियल वोटिंग राइट वाला शेयर इशू कर दिया तो उसको गवर्नमेंट कंपनी बनाने का तरीका ही बदल जाएगा और उसको गवर्नमेंट कंपनी कब मानेंगे? जब सरकार उसमें 51% का क्या होल्ड करेगी? Total voting power. और जी गवर्नमेंट कंपनी बनाने का एक दूसरा रास्ता और क्या था कि अगर आज कोई कंपनी किसी गवर्नमेंट कंपनी की क्या है सब्सिडरी, तब भी उसको गवर्नमेंट कंपनी मान लिया जाएगा। और बेटा सीईओ होने के बाद अगर किसी गवर्नमेंट कंपनी में जॉब लग जाए तो क्या तुम्हारी नौकरी सरकारी नौकरी है? The answer is no, government job या गवर्नमेंट कंपनी की जॉब गवर्नमेंट जॉब नहीं होती। अगली बात, जैसे कोई गवर्नमेंट कंपनी साल के एंड में अपने खाते बनाकर अपनी एजीएम बुला लेगी, एजीएम के तीन महीने के भीतर भीतर उसे अपने खातों की एक कॉपी पार्लियामेंट और अगर वो स्टेट गवर्नमेंट उसमें मेंबर है तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के आगे पेश करनी पड़ेगी। तो दिस इज ऑल अबाउट आपका गवर्नमेंट कंपनी। सेक्शन 8 कंपनी की डिवीजन हम सेक्शन 8 के साथ करेंगे। अगला क्लासिफिकेशन आपका कहता है निधि कंपनी, सिलेबस का पार्ट नहीं है, सेक्शन 406 में कवर्ड है जो मेंबर्स के बेनिफिट के लिए मिलती है। और सेक्शन 455 में आपकी आ जाती है डॉर्मेंट कंपनी, वो भी आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो बड़े आपका क्लासिफिकेशन आ गया था वेरियस टाइप्स ऑफ कंपनीज का। अगली बात बेटा यहां पर हमने जान ली थी अपनी मेंबरशिप कि किसी भी कंपनी में मेंबर बनने के कितने रास्ते हो सकते हैं। तीन। सबसे पहला तरीका मेंबर बनने का क्या था कि आप इनकॉर्पोरेशन के समय ही उस कंपनी के क्या बन जाइए, सब्सक्राइबर टू दी मेमोरेंडम। तो अगर आप सब्सक्राइबर है तो आपको मेंबर मान लिया जाएगा। और बेटा मेंबर किस दिन से मानेंगे? जिस दिन कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है या जिस दिन कंपनी इनकॉर्पोरेट होने के बाद तुम्हें शेयर देगी?
ध्यान रखना, जिस दिन कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है from that very day you will deem to be the member of the company. और बेटा जो सब्सक्राइबर होते हैं क्या उन्हें अपना पैसा थोड़ा जल्दी देने की जरूरत है, तसल्ली से दे सकते हैं? जी मन करे तो एक दो साल बाद दे दिए। सब्सक्राइबर्स को अपने शेयर पर पैसा थोड़ा जल्दी देना पड़ेगा। कितने दिन में पक्का पक्का दे देना पड़ेगा? कितने दिन में? 180 दिन। क्योंकि अगर 180 दिन में उन्होंने पैसा नहीं दिया तो क्या कंपनी अपना कोई भी बिजनेस शुरू कर पाएगी? क्या कोई भी बोरिंग पर एक्सरसाइज कर पाएगी? ये बात कौन से सेक्शन में लिखी है? टेन ए। तो बेटा ये बात हमने सीखी थी सेक्शन टेन ए। तो सब्सक्राइबर जितने भी शेयर लेना एग्री करेगा उसे अपने शेयर पर सारा पैसा 180 दिन के भीतर भीतर पे करना पड़ जाएगा। ये है मेंबर बनने का पहला रास्ता। दूसरा तरीका मेंबर बनने का क्या है? बाय एग्रीइंग इन राइटिंग, कि आप राइटिंग में एग्री करके कंपनी का शेयर खरीदिए और आपका नाम जैसे ही रजिस्टर ऑफ मेंबर में दर्ज होगा आप कंपनी के मेंबर मान लिए जाएंगे। राइटिंग में शेयर खरीदने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं। या तो कंपनी जब कोई पब्लिक इशू वगैरह लेकर के आई थी, आप डायरेक्टली कंपनी से शेयर सब्सक्राइब करके कंपनी से अलॉटमेंट ले लो तो आप मेंबर बन जाओगे, या आप कंपनी के किसी एग्जिस्टिंग मेंबर से ट्रांसफर करके शेयर ले लो तो भी मेंबर बन जाओगे, या बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ अगर ट्रांसमिशन के थ्रू आपके पास ऑटोमेटिकली शेयर आया है ऐसे केस में भी आप कंपनी के मेंबर मान लिए जाओगे। और मेंबर बनने का बेटा तीसरा तरीका क्या था? By becoming beneficial owner in the records of depository. ये वाली बात बेटा कौन से शेयर्स पर अप्लाई करेगी? हाँ जी, ये वाली बात कौन से शेयर्स पर अप्लाई करेगी? जब शेयर फिजिकल फॉर्म में होंगे, डीमैट फॉर्म में होंगे? डीमैट फॉर्म में। क्योंकि बेटा जब शेयर डीमैट फॉर्म में होता है ऐसे केस में कंपनी के जितने भी इन्वेस्टर्स हैं उनकी डिटेल कंपनी खुद मेंटेन करती है या कोई और मेंटेन करता है? कौन मेंटेन करता है? डिपॉजिटरी, that is company के सारे शेयर होल्डर की डिटेल एनएसडीएल और सीडीएसएल अपने पास मेंटेन करता है। और एनएसडीएल और सीडीएसएल कौन से रजिस्टर में उनकी डिटेल मेंटेन करता है? Register of beneficial owner. तो डीमैट सिस्टम में कंपनी का मेंबर उस इंसान को माना जाएगा जिसका नाम डिपॉजिटरी के बेनिफिशियल ओनर के रजिस्टर में लिखा रहेगा। फाइनली बेटा यहां पर एक छोटा सा टॉपिक हमने और डिस्कस किया था, difference between member and share holder. वैसे तो बेटा ये दोनों टर्म्स आपके इंटरचेंजेबल है, पर जी मेंबर और शेयर होल्डर में कभी-कभी थोड़े-थोड़े से अंतर आ सकते हैं। फॉर एग्जांपल लॉ मेकर ने वर्ड मेंबर को तो डिफाइन किया हुआ है, पर लॉ मेकर ने वर्ड शेयर होल्डर को डिफाइन नहीं किया। तो मेंबर की डेफिनेशन तो हमने जान ली, पर शेयर होल्डर आपको कब माना जाएगा? जब आप कंपनी का शेयर क्या करते होगे? होल्ड, तब आपको शेयर होल्डर बोल दिया जाएगा। अब बेटा अगर आपने कोई कंपनी बना दी लिमिटेड बाय गारंटी या अनलिमिटेड और उसमें शेयर कैपिटल ही नहीं है, तो क्या वहां पर वर्ड शेयर होल्डर इस्तेमाल करना ठीक होगा? नहीं, वहां पर आप वर्ड का इस्तेमाल करेंगे मेंबर। बेटा subscriber to the memorandum, member किस दिन बनेगा? शेयर मिलने पर या इनकॉर्पोरेशन पर? इनकॉर्पोरेशन पर। पर वो शेयर होल्डर किस दिन मिलेगा? जिस दिन उसके पास शेयर आ जाएगा। और अगर बेटा मेरे पास कोई शेयर था, कंपनी के रजिस्टर मेंबर में मेरा नाम है और मैंने ये शेयर आपको कहा बेटा जाकर के अपने नाम में ट्रांसफर करवा लेना, आपको ट्रांसफर करवाने में लगभग तीस दिन लग गए, तो बेटा जब तक वो तीस दिन चल रहे थे उस दौरान कंपनी का मेंबर कौन रहूंगा? मैं। पर शेयर होल्डर आप बन जाओगे क्योंकि मैंने शेयर आपको दे दिया था। तो ये थोड़े से डिफरेंसेस मेंबर या शेयर होल्डर में आ सकते हैं, वरना ये दोनों टर्म्स आप इंटरचेंजेबली इस्तेमाल कर पाएंगे। बाकी बेटा डेफिनेशंस में से कुछ डेफिनेशन हमने चैप्टर टू के साथ और कवर करी थी, एक दो डेफिनेशन देख लेते हैं। एसोसिएट बॉडी कॉर्पोरेट कंपनी हो गया था, फॉरेन कंपनी हमने पढ़ लिया है।
फ्री रिजर्व सभी नहीं पढ़ा, केएमपी हम पढ़ चुके हैं। तो बेटा केएमपी में कौन कौन आ जाएंगे? सीईओ, एमडी, मैनेजर, कंपनी का सीएफओ, कंपनी सेक्रेटरी, सारे whole time directors and other prescribed officer, या वो सारे लोग जो डायरेक्टर के इमीडिएटली नीचे काम करते हैं और डायरेक्टर्स ने उन्हें केएमपी के तौर पर यहां पर डेजिग्नेट कर दिया हो। एंड अगली बात बेटा, लिस्टेड कंपनी हम पढ़ चुके हैं, नेटवर्थ अभी नहीं पढ़ा, ऑफिसर इन डिफॉल्ट हम पढ़ चुके हैं कि जी लॉ में जब भी कोई डिफॉल्ट होगा तो ऐसे केस में normally officer in default liable होते हैं। तो ऑफिसर इन डिफॉल्ट में कौन कौन आएंगे? कंपनी के सारे होल टाइम डायरेक्टर, कंपनी के सारे केएमपी। अगर बेटा कंपनी में कोई केएमपी नहीं है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपने में से किसी को डेजिग्नेट करेंगे और वो वाला डायरेक्टर कहलाएगा ऑफिसर इन डिफॉल्ट। पर अगर कोई ऐसा डायरेक्टर डेजिग्नेटेड नहीं है तो ऑफिसर इन डिफॉल्ट किसको माना जाएगा? सारे के सारे डायरेक्टर्स को। अगली बात बेटा, और कौन कौन ऑफिसर इन डिफॉल्ट में आएगा? जो बोर्ड या केएमपी की इमीडिएट अथॉरिटी के नीचे काम कर रहा था, या अगर कोई डायरेक्टर को, या सॉरी कोई ऐसा पर्सन जिसकी डायरेक्शंस पर board of directors are accustomed to act, that is अगर कोई शेडो डायरेक्टर है उसे भी ऑफिसर इन डिफॉल्ट मान लिया जाएगा। अगला बेटा, कोई भी डायरेक्टर जो किसी भी कॉन्ट्रावेंशन से अवेयर था, या अगर शेयर इशू या ट्रांसफर करने का केस है, ऐसे केस में जो रजिस्ट्रार और शेयर ट्रांसफर एजेंट होते हैं उनको भी ऑफिसर इन डिफॉल्ट मान लिया जाता है। तो बेटा ये ऑफिसर इन डिफॉल्ट की बातें आई। ओपीसी हमने पढ़ लिया, प्राइवेट कंपनी पढ़ लिया, पीएफआई भी नहीं पढ़ा, रिलेटिव भी नहीं पढ़ा, टोटल वोटिंग पावर हम देख चुके हैं कि जी पोल वाले वोट्स काउंट करेंगे, मेंबरशिप हमने यहाँ पर डिस्कस किया। तो I guess this is all about chapter 1 that we have covered. Chapter 1 में किसी का कोई भी डाउट हो तो, अरे साथ हो मेरे, रिवीजन हो रही है ये सब ऊपर से जा रहा है, आ रहा है कुछ कुछ याद? बेटा अगर आप तरीके से पढ़ाई करोगे, और वो मैं अपने सब्जेक्ट के लिए हर सब्जेक्ट के लिए कह रहा हूं, दैट इज जब आपकी कोचिंग्स चल रही हैं, अगर आपने उस मोमेंट पर क्लास के दौरान तरीके से उसको पढ़ा होगा, घर जाकर रिवाइज किया होगा, आप उस चीज को 6 महीने बाद भी उठा करके पढ़ लेना, आपको पक्का याद आएगी। आपको ये तक याद आएगा कि सर क्लास में क्या बोल रहे थे, क्या एग्जांपल्स दे रहे थे, प्रोवाइडेड आपने तरीके से स्टडीज करी है। क्योंकि बेटा अब थोड़े समय के बाद आपके साथ ऐसा होना स्टार्ट हो जाएगा कि आप चीजें भूलना स्टार्ट कर दोगे। जैसे ही एक डेढ़ महीना बीतेगा तो जी एक डेढ़ महीने बाद आपको लगने लगेगा यार सर ने पता नहीं शुरू में क्या पढ़ाया था, कुछ भी याद नहीं आ रहा, उस चैप्टर में क्या पढ़ाया था कुछ भी याद नहीं है, ऐसा होगा। That is very normal because syllabus is very vast. हर समय आपको हर चीज याद नहीं रह पाएगी, तो आपको अपनी तैयारी वो रिवीजन के लिए करनी है कि आपको रिवीजन में दिक्कत ना आए, और उसके लिए क्लासेस के दौरान तरीके से पढ़ना जरूरी है। Trust me, 1 month down the line आपको ये फीलिंग आएगी। किसी को ये फीलिंग अभी से आ रही हो? बट अभी से आ रही तो थोड़ी सी दिक्कत है, फिर तुमने पढ़ाई नहीं ढंग से, तो ज्यादा जल्दी आएगा वो फीलिंग, थोड़ी दिन में आएगी। तो इसलिए प्लीज क्लासेस के साथ साथ पढ़ाई जरूर करते रहना, वहां पर आप लीनियंट मत होइएगा। हाँ जी, चैप्टर में कोई डाउट है तो पूछ लो। And I guess speed is fine या स्लो करें? थोड़ी सी स्लो करें? तो ये 1.5 ही तो थी, अच्छा 2 चल रही थी, 2x थी। तो बेटा अगर हर चीज को हम 1x पर ही चलाते रहेंगे फिर उतनी मल्टीपल रिवीजन्स नहीं हम कर पाएंगे ना। तो एक चीज को अगर हम 10 बार रिवाइज करते हैं इसी वजह से कर पाते हैं क्योंकि हम फास्ट पेस पर कर रहे हैं। द मोमेंट मैं अपनी स्पीड हर रिवीजन में स्लो कर दूंगा तो the, uh, quantum of revision dilute हो जाएगी ऑब्वियसली। तो इसलिए चलो कोई नहीं, सेकंड चैप्टर की रिवीजन में थोड़े स्लो चले जाएंगे। इसमें कोई भी डाउट हो?
मैं एक बार लाइव स्टूडेंट्स का डाउट और ले लूं, अगर कोई डाउट है। हाँ, बढ़िया हाल है, देखते हैं अरे क्या हाल है। प्रज्ञा नॉट वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, मैंने बस इतना बताया था, अगर आप किसी गवर्नमेंट कंपनी में काम करते हो तो आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होते। गवर्नमेंट एम्प्लॉय आप सिर्फ तब बनते हो जब आप किसी सरकारी डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्री में काम करते हो, बस। चलिए बेटा आ जाते फिर अपने चैप्टर नंबर सेकंड पर, which is dealing with incorporation of the company. जितनी भी बात इनकॉर्पोरेशन की पड़ी है, ये पूरा चैप्टर भी अब हम रिवाइज करने जा रहे हैं, तो आपका पार्टिसिपेशन यहां पर जरूर चाहिएगा। तो बेटा इस चैप्टर में सबसे पहली बात जो हमने जानी थी, कंपनी बनाने का आइडिया जो कंसीव करता है उसको क्या माना जाता है? प्रमोटर। और लॉ मेकर ने प्रमोटर की अपनी तरफ से डेफिनेशन दे रखी है सेक्शन 2 क्लॉज 69। कैसे डिफाइन किया गया जी? किसी भी कंपनी का प्रमोटर आप कब माना, माने जाओगे? या तो कंपनी आपका नाम खुद से बता दे, कहां पर? प्रोस्पेक्टस में या एनुअल रिटर्न में, या जिसका कंपनी के अफेयर्स के ऊपर क्या होगा? कंट्रोल, या जिसकी डायरेक्शंस के हिसाब से board of directors are accustomed to act. पर इसमें किसको काउंट नहीं किया जाएगा? एक प्रोफेशनल कैपेसिटी वाले पर्सन को यहां पर काउंट नहीं किया जाएगा। अगली बात बेटा यहां पर आई थी आपका सेक्शन नंबर 3, उसने बताया किसी भी कंपनी में मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर कितने होने चाहिए। तो अगर आपने पब्लिक कंपनी बनाई है तो 7, प्राइवेट बनाई है तो ओपीसी में हमेशा 1, और बेसिस लायबिलिटी 3 टाइप की कंपनियां बना सकते हो, लिमिटेड बाय शेयर, गारंटी या अनलिमिटेड। पर अगर आप आईएफएससी कंपनी हो, वो कंपनी हमेशा कैसी होगी? Limited by share. अगली बात बेटा यहां पर आ गई थी आपकी ओपीसी की, कि जिस समय मेंबर ओपीसी को इनकॉर्पोरेट करने के लिए आरओसी के पास 22 प्लस आईएनसी 32 फाइल करेगा, उसी के अंदर उसको साथ में एक नॉमिनी का नाम भी बताना पड़ेगा, और आरओसी नॉमिनी का नाम कौन से डॉक्यूमेंट में दर्ज कर देगा? मेमोरेंडम। अगली बात बेटा, नॉमिनी चाहे तो क्या अपनी कंसेंट विड्रॉ कर सकता है? उसको ये बात किस किस को बतानी पड़ेगी? कंपनी को भी और मेंबर को भी। जैसी वो मेंबर को ये बात बताएगा, मेंबर अपने अब नए नॉमिनी का नाम कंपनी को कितने दिन में इंटीमेट करेगा? 15 दिन में। और कंपनी ये बात आरओसी को कितने दिन में बताएगी? 30 दिन। कौन से फॉर्म में? आईएनसी 4। अगली बात ये मेंबर आप भी चाहो तो आप नॉमिनी बदल सकते हो, नए नॉमिनी का नाम कंपनी को बता देना, कंपनी फिर आरओसी को बताएगी कितने दिन में? 30 दिन में। कौन से फॉर्म में? आईएनसी 4। और कल को बेटा अगर कभी भी मेंबर की डेथ हो जाती है, वो इनकेपेबल टू कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, ऐसे केस में नॉमिनी बन जाएगा मेंबर, फिर वो अपने नए नॉमिनी का नाम कंपनी को बताएगा 15 दिन में, कंपनी आरओसी को बताएगी 30 दिन में, अगेन इन्फॉर्म आईएनसी 4। फिर यहां पर रूल 3 की कुछ बातें आई थी कि किसी भी ओपीसी का मेंबर या नॉमिनी बनने का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, बता दो। आपको होना पड़ेगा एक नेचुरल पर्सन जो इंडिया का सिटीजन भी हो, पर क्या रेजिडेंट होना मैंडेटरी है? अदर वे अराउंड रेजिडेंट माना किसको जाएगा? जो पिछले साल इंडिया में कम से कम 120 दिन रहा हो। मैक्सिमम कितने ओपीसी के मेंबर, कितने के नॉमिनी? एक का मेंबर दूसरे का नॉमिनी पॉसिबल है, पर अगर कल को दूसरे में भी मेंबर बन गए, ये सिचुएशन कितने दिन में करेक्ट करनी पड़ेगी? 180 डेज। अगली बात बेटा यहां पर आई थी ओपीसी की 3 रेस्ट्रिक्शन। क्या एक माइनर ओपीसी का मेंबर या नॉमिनी हो सकता है? क्या आप सेक्शन 8 कंपनी की तरह काम कर पाओगे? और क्या आप एनबीएफसी एक्टिविटीज कर सकते हो? नहीं। अगली बात, क्या आप चाहो तो अपनी ओपीसी को प्राइवेट या पब्लिक कंपनी में कन्वर्ट कर सकते हो? उसके लिए प्रोसीजर क्या था? सबसे पहले रिजोल्यूशन पास करेंगे, कौन से सेक्शन में? 122। अगली बात जी, ओपीसी के मेंबर, डायरेक्टर एंड कैपिटल की रिक्वायरमेंट अगर कोई है उसको इंक्रीज करना, सेक्शन 18 को कंप्लाई करना और एक फॉर्म फाइल करना आईएनसी 6। अगर सब कुछ सही है आरओसी आपकी कंपनी को कर देगा कन्वर्ट। और क्या आप चाहो तो किसी प्राइवेट कंपनी को भी ओपीसी में कन्वर्ट कर सकते हो, बस वो प्राइवेट कंपनी कैसी ना हो, सेक्शन 8 नहीं होनी चाहिए। और कन्वर्ट करने के लिए क्या क्या चाहिएगा? एक तो एसआर, साथ में क्या चाहिए? एनओसी। एनओसी किसके से लेंगे? मेंबर और क्रेडिटर से। और जी साथ में इनकी कॉपी हम एनजीडी 14 में फाइल करेंगे। आरओसी के पास एक फॉर्म फाइल करेंगे आईएनसी 6। अगर सब कुछ सही है आरओसी आपकी कंपनी को कन्वर्ट करके एक नया सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देगा। अगली बात बेटा यहां पर आ गई थी आपकी सेक्शन 3 है, बता दो सेक्शन 3 है क्या था?
तो जी अगर किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर किसी पब्लिक कंपनी के नंबर ऑफ मेंबर सात से नीचे गए, प्राइवेट के दो से नीचे गए, फिर भी कंपनी काम करती रही कितने टाइम के लिए? छह महीने। तो छह महीने के बाद कंपनी जितने भी डेट्स इनकर करेगी उसके लिए मेंबर हो जाएंगे सेवरली लायबल प्रोवाइडेड देवर। चलो बहुत अच्छे। फिर अगला सेक्शन बेटा यहाँ पर आ गया था आपका सेक्शन चार, dealing with the memorandum. Memorandum के सारे क्लॉजेस हमने डिस्कस किए। सबसे पहला क्लॉज नेम क्लॉज। अगर आप पब्लिक लिमिटेड कंपनी हो तो नाम के एंड में क्या आएगा? लिमिटेड। अगर आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो नाम के एंड में क्या आएगा? प्राइवेट लिमिटेड। पर कौन सी कंपनी को अपने नाम के एंड में लिखने की जरूरत नहीं है? सेक्शन एट। और एक और कंपनी कौन सी आई थी? अनलिमिटेड कंपनी। अगला आ गया था सिचुएशन क्लॉज, जहां पर आप क्या लिखोगे? रजिस्टर्ड ऑफिस का पूरा एड्रेस नहीं, सिर्फ उस स्टेट का नाम जहां पर आपका रजिस्टर्ड ऑफिस है। तीसरा आ गया था आपका ऑब्जेक्ट क्लॉज, फिर आया लायबिलिटी क्लॉज, फिर आया कैपिटल क्लॉज। कैपिटल क्लॉज में कौन सी कैपिटल? ऑथराइज। सिर्फ कैपिटल का अमाउंट लिखेंगे, number of share, face value भी लिखनी है, दोनों चीजें आपको मेंशन करनी पड़ेगी। फिर बेटा आपका आ गया सब्सक्रिप्शन क्लॉज, जहां पर आप सारे सब्सक्राइबर का नाम लिखोगे और हर सब्सक्राइबर को कंपनी का मिनिमम एक शेयर खरीदना मैंडेटरी होगा, वो वाली बात भी यहां पर मेंशन की जाएगी। और फाइनली अगर आप ओपीसी हो तो नॉमिनेशन क्लॉज भी यहां पर आपको दर्ज करना पड़ेगा। फिर बेटा यहां पर हमने डिस्कस किया कि जो ऑब्जेक्ट क्लॉज है वो बेहद ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपने ऑब्जेक्ट क्लॉज से बाहर जाकर काम किया तो वो हो जाएगा अल्ट्रा वायरस। फॉर एग्जांपल एक कंपनी के केस में वो कंपनी बिजनेस करती थी mechanical engineering and general contractor का, और उसने रिची को एक फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, लोन देने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। तो कल को बेटा ये वाला कॉन्ट्रैक्ट हुआ अल्ट्रा वायरस, और रिची ने जज साहब से कहा कि जज साहब जनरल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट भी कवर हो जाएगा। तो बेटा जज साहब ने एक रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन लगाया था, कौन सा रूल ऑफ एजिजडम जेनरस, और उन्होंने कहा जी जनरल कॉन्ट्रैक्टर में दुनिया जहान की सारी चीजें नहीं आएंगी, it will mean something related to mechanical engineering only, और इसीलिए ये ट्रांजैक्शन आपकी है ultra vires and this transaction is void ab initio. Case का नाम आ गया आपका Ashbury railway carriage and iron company limited versus Ritchie. अगली बात बेटा यहां पर हमने जानी थी difference ultra vires the company and ultra vires the director. तो जो काम बेटा अल्ट्रा वायरस दी कंपनी है, फॉर एग्जांपल जिसकी इजाजत ना तो कानून दे रहा है ना ही कंपनी का मेमोरेंडम दे रहा है, क्या मेंबर ऐसा काम कंपनी से करवा सकते हैं? The answer is no. पर अगर कोई काम इंट्रा वायरस दी कंपनी है पर अल्ट्रा वायरस दी डायरेक्टर है, क्या मेंबर ऐसी ट्रांजैक्शन रेटिफाई कर सकता है? यस। और बेटा क्या आपको मेमोरेंडम में हर छोटी छोटी बात लिखने की जरूरत है या कुछ पावर्स आपकी इंप्लाइड भी हो सकती हैं? इंप्लाइड भी हो सकती है। फिर बेटा हमने मेमोरेंडम का एक एक क्लॉज पिक करके उसकी चर्चा करनी स्टार्ट करी थी। सबसे पहले यहां पर आपका आ गया था नेम क्लॉज। किसी भी कंपनी का नामकरण करते वक्त कितनी बातों का ध्यान रखना है? आंसर में मजा नहीं आया, पीछे से आंसर क्यों नहीं आ रहा? कितनी बातों का ध्यान रखना है? चार। सबसे पहली बात क्या, उसका नाम कैसा ना हो? आइडेंटिकल। उसका नाम कैसा ना हो? ऑफेंसिव। उसका नाम किसकी ओपिनियन में अनडिजायरेबल ना हो? सीजी। और कुछ ऐसे वर्ड्स है जिनको अगर आप अपने नाम में इस्तेमाल करना चाहते हो किसका अप्रूवल लेना पड़ेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो यहां पर हमने रूल एट, एट ए, एट बी की सारी बातें डिस्कस करी, और ये चारों फैक्टर्स ध्यान रखने के बाद आप किसी भी नई कंपनी का नाम रिजर्व करवाने के लिए कौन से फॉर्म का इस्तेमाल करोगे? स्पाइस प्लस आईएनसी बत्तीस। और अगर इस फॉर्म में आपका नाम रिजर्व होगा तो आरओसी कितने टाइम के लिए नाम को रिजर्व करेगा? 20 days from the date of approval. तो 20 दिन के अंदर आपको अपनी कंपनी को इनकॉर्पोरेट करवाना पड़ेगा। अगर किसी कारणवश नहीं कर पाए, क्या ये टाइमलाइन एक्सटेंड हो सकती है? एक्सटेंड करने के लिए कितने रुपए की फीस? हजार रुपए की फीस पर कितने दिन का एक्सटेंड होगा? चालीस। चालीस में भी नहीं कर पाए तो दो हजार और दो, कितना एक्सटेंड हो जाएगा? साठ, या डायरेक्टली तीन हजार पे कर दो, इनिशियली सीधे सिक्सटी डेज के लिए एक्सटेंड हो जाएगा। और अगर कोई एग्जिस्टिंग कंपनी अपना नाम बदलना चाह रही है, वो कौन से फॉर्म का इस्तेमाल करेगी? रन। रन की फुल फॉर्म।
अरे रन की फुल फॉर्म रिजर्व यूनिक नहीं, और इस केस में कंपनी का नाम कितने दिन के लिए रिजर्व होगा? 60 days from the date of approval. Form के अंदर कोई भी एरर था तो 15 दिन का रीसबमिशन का टाइम भी आपको दिया जाएगा। और बेटा ये सारी जानकारी देकर के आपने नाम रिजर्व तो करवा लिया, पर फिर आरओसी को पता चला कि आपने इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन देकर के नाम रिजर्व करवाया था, तो ऐसे केस में आरओसी क्या करेगा? आरओसी देखेगा भाई कंपनी उस नाम से इंकॉर्पोरेट हुई है या नहीं हुई। अगर कंपनी इंकॉर्पोरेट ही नहीं हुई थी बहुत बढ़िया, आरओसी फिर क्या करेगा? रिजर्व नेम कैंसिल, और कितने रुपए की पेनल्टी? 1 लाख। पर अगर कंपनी इंकॉर्पोरेट हो गई थी तो, तो कंपनी को नाम चेंज करने के लिए बोला जाएगा कितने टाइम में? 3 मंथ्स बाय पासिंग ओआर, वरना कंपनी का स्ट्राइक ऑफ भी हो सकता है, कंपनी को वाइंड अप भी यहां पर कराया जा सकता है। अगली बात बेटा, हमने सारी जानकारी सही दी थी, फिर भी इनएडवर्टेंस या किसी भी और रीजन से कंपनी एक गलत नाम के साथ इंकॉर्पोरेट हो गई, तो क्या कंपनी को नाम रेक्टिफाई करने के लिए बोला जा सकता है? रेक्टिफिकेशन की पावर किसके पास है? सीजी। कौन से सेक्शन में वो पावर दी गई है? सेक्शन 16। तो बेटा सेक्शन 16 में सेंट्रल गवर्नमेंट किसी भी कंपनी को सुओ मोटो नाम चेंज करने के लिए बोल सकता है। इन that case company को कितने टाइम में नाम चेंज करना पड़ेगा? 3 मंथ्स बाय पासिंग ओआर। या सीजी किसी registered proprietor of a trademark की कंप्लेंट पर भी कंपनी को बोल सकता है, ट्रेडमार्क होल्डर की कंप्लेंट कितने टाइम में आ जानी चाहिए? 3 साल। और उस केस में कंपनी को अपना नाम कितने टाइम में बदलना पड़ेगा? 3 मंथ्स बाय पासिंग ओआर। और अगर सीजी के कहने पर इस तरीके से कंपनी ने नाम नहीं बदला तो लॉ मेकर एक बहुत मस्त सा नाम कंपनी को दे देंगे, क्या? ORDNC, year of passing of direction, serial number of the direction and SIN number of the company, that will become the new name of the company. और क्या कंपनी को जीवन भर इसी नाम के साथ जीना पड़ेगा? तो क्या कंपनी अपनी मर्जी से अपना नाम बदल सकती है? बदलने के लिए कौन से सेक्शन का इस्तेमाल करेगी? सेक्शन 13। तो बेटा सेक्शन 13 आपका आता है ऑल्टरेशन ऑफ मेमोरेंडम। मेमोरेंडम का अगर आप कोई भी क्लॉज ऑल्टर करना चाहते हो उसके लिए कौन सा रिजोल्यूशन लगता है? एसआर, एक्सेप्ट वन क्लॉज। कौन सा? कैपिटल क्लॉज। कैपिटल क्लॉज हम ऑल्टर करना सीखेंगे कौन से सेक्शन में? 61 बाय पासिंग ओआर। तो बेटा मेमोरेंडम में अगर आप नेम क्लॉज बदलना चाह रहे हो, यहां भी आपको एसआर तो पास करना पड़ेगा और साथ में नेम क्लॉज बदलने के लिए किसका अप्रूवल लेना पड़ेगा? सीजी का अप्रूवल आपको लेना पड़ेगा। पर दो केसेस में सीजी के अप्रूवल की रिक्वायरमेंट नहीं थी। कौन से दो केस? अगर आप अपने नाम में सिर्फ वर्ड प्राइवेट एड या डिलीट करना चाह रहे हो तो ऐसे केस में सीजी का अप्रूवल नहीं चाहिए। तो ये एसआर और सीजी का अगर कोई अप्रूवल है उसकी कॉपी आप आरओसी के पास फाइल करना, आरओसी आपका नाम चेंज कर देगा। पर तीन डिफॉल्ट्स के केस में आपको नाम बदलना अलाउड नहीं होगा। कौन से तीन डिफॉल्ट थे? अगर आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट का डिफॉल्ट किया या एनुअल रिटर्न का या डिबेंचर्स या डिपॉजिट्स या उनका इंटरेस्ट चुकाने में डिफॉल्ट किया, ऐसे केस में आपको नाम चेंज करना अलाउड नहीं होगा। अगली बात बेटा यहां पर आ गई थी सिचुएशन क्लॉज की। क्या हर कंपनी का एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना मैंडेटरी है? कौन से सेक्शन में बात लिखी हुई थी? सेक्शन 12। तो बेटा सेक्शन 12 ने बताया कि हर कंपनी का एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए within how many days of incorporation, within 30 days of incorporation, और उसका एक वेरिफिकेशन भी आपको फाइल करना है। अगर आपने फाइल नहीं किया तो पेनल्टी भी लगेगी, कंपनी का नाम यहां पर स्ट्राइक ऑफ भी किया जा सकता है। अगली रिक्वायरमेंट यहां पर लेबलिंग की है कि कंपनी अपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट पर अपनी कौन कौन से लेबल करेगी। अगली बात है बेटा, कभी भी कोई कंपनी अगर अपना नाम चेंज करती है, नए नाम के साथ पुराना नाम, कितने टाइम तक लेना पड़ेगा? 2 साल। और अगर आप वन पर्सन कंपनी हो तो आपको नाम के नीचे ब्रैकेट में word one person company mention करने पड़ेंगे। अगली बात बेटा यहां पर आई थी आपकी shifting of the registered office. अगर कोई company with in same CTV अपना रजिस्टर्ड ऑफिस बदलना चाह रही है, उसके लिए क्या चाहिए था?
बोर्ड रेजोल्यूशन। पर अगर आप आउटसाइड सीटीवी जाओगे तो एसआर की रिक्वायरमेंट भी आपको पड़ेगी। और अगर आपका स्टेट सेम है पर आरओसी बदल रहा है, ऐसे केस में और किसका अप्रूवल लेना है? आरडी। आरडी से जब अप्रूवल मांगने जाओगे तो आरडी कितने दिन में अप्रूवल देगा? 30 दिन। उसके बाद आप आरओसी को कितने दिन में बताओगे? 60। और आरओसी उसको फाइनल कितने दिन में करेगा? 30। And that will become a conclusive evidence. पर बेटा अगर आप स्टेट बदलना चाह रहे हो तो उसका जवाब सेक्शन 12 में नहीं है, उसका जवाब कौन से सेक्शन में है? 13। और बेटा स्टेट बदलने के लिए ऑब्वियसली एक तो एसआर चाहिए, साथ में अप्रूवल किसका लेना पड़ेगा? सीजी। सीजी अप्रूवल देगा कितने दिन में? 60 दिन। और सीजी अप्रूवल देने से पहले किसके इंटरेस्ट का ध्यान रखेगा? क्रेडिटर्स के इंटरेस्ट का ध्यान रखेगा। दिस इज हाउ आप सिचुएशन क्लॉज ऑल्टर कर पाएंगे। अगली बात बेटा यहां पर आ गई थी object clause. Object clause normally बदलने के लिए आपको बस क्या चाहिए होता है? एसआर। पर अगर आपने प्रोस्पेक्टस इशू करके पब्लिक से पैसा रेज किया था, पैसा अनयूटिलाइज्ड पड़ा है और आप उसका ऑब्जेक्ट बदलना चाह रहे हो, तो इस एसआर की कॉपी कितने न्यूज़पेपर में पब्लिश करेंगे? दो। साथ में कहां अपलोड करेंगे? वेबसाइट। और जी जितने भी डिसेंटिंग शेयर होल्डर है जिन्होंने एसआर के फेवर में वोट नहीं किया उन्हें क्या मिल जाएगा? एग्जिट ऑफर। तो ये सारी बातें बेटा आपकी सेक्शन नंबर 13 की। इसके बाद हम चले गए थे सीधा अपने आर्टिकल्स पर। आर्टिकल्स का सेक्शन कौन सा था? अरे आर्टिकल्स का सेक्शन कौन सा था? तो फिर सेक्शन 5। तो बेटा आर्टिकल्स में क्या लिखा होता है? अरे आर्टिकल्स में क्या लिखा होता है? Regulations for the internal management of the company. ये बातें जनरली आप आर्टिकल्स में मेंशन करते हो। सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से आर्टिकल्स के कुछ मैंडेटरी मैटर बता सकती है, पर अपार्ट फ्रॉम दैट कंपनी आप अपनी मर्जी से अपने आर्टिकल्स ड्राफ्ट करिए, पूरी फ्लेक्सिबिलिटी आपको है। पर आपकी मदद करने के लिए लॉ मेकर ने आपको कुछ मॉडल आर्टिकल्स रेडी करके दिए हैं। क्या model articles as it is adopt करना मैंडेटरी है? पर बेटा अगर आपने मॉडल आर्टिकल की कोई बात ना तो स्पेसिफिकली एक्सक्लूड करी, ना ही उसको मॉडिफाई करके लिखा, तो क्या वो ऑटोमेटिकली आपकी कंपनी के आर्टिकल में ऐड हो जाएंगे? द आंसर इज यस। अगली बात बेटा यहां पर आ गई थी वेरी इंपॉर्टेंट एंट्रेंचमेंट। एंट्रेंचमेंट क्या होता है बेटा? नॉर्मली किसी भी कंपनी के आर्टिकल्स को ऑल्टर करने के लिए क्या चाहिए होता है? एसआर। पर क्या कोई भी कंपनी अपने आर्टिकल्स को ऑल्टर करना ज्यादा टफ बना सकती है? यस, इसी को एंट्रेंचमेंट कहा जाता है। एंट्रेंचमेंट वाली बात या तो आप इनकॉर्पोरेशन के टाइम लिख देना, इनकॉर्पोरेशन के बाद अगर आप एंट्रेंचमेंट का प्रावधान डालना चाहते हो तो पब्लिक कंपनी को अप्रूवल लेना पड़ेगा बाय वे ऑफ एसआर, और प्राइवेट कंपनी को सारे मेंबर्स का अप्रूवल यहां पर लेना पड़ेगा। और जी जब भी आप एंट्रेंचमेंट की बात अपने आर्टिकल्स में डालोगे उस चीज के लिए एक स्पेसिफिक नोटिस आपको आरओसी को प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगली बात बेटा यहां पर आई, एक कंपनी के आर्टिकल्स में लिखा हुआ था कि वो कंपनी को कभी भी बोरोइंग करनी होगी तो कम से कम दो डायरेक्टर के साइन चाहिए। बैंक ने फिर भी एक ही डायरेक्टर के साइन देखकर लोन दे दिया, तो इस केस में क्या कंपनी लायबल होगी? द आंसर इज नो, क्योंकि यहां पर माना जाएगा कि बैंकर ने मेमोरेंडम और आर्टिकल पढ़ रखा था, because these are public document. तो यहां से आपके निकल कर आए doctrine of constructive notice. Case का नाम ग्रिफिथ वर्सेस पेज। अगली कंपनी के आर्टिकल में लिखा हुआ था लोन रेज करने के लिए कम से कम दो डायरेक्टर के साइन तो चाहिए, पर वो दोनों डायरेक्टर लोन देने से पहले मेंबर से अप्रूवल लेंगे। तो जी कंपनी ने एक बैंक से लोन रेज कर रही है जिसमें सिर्फ दो डायरेक्टर के साइन थे, बाद में पता चला डायरेक्टर ने मेंबर से कभी पूछा ही नहीं था। तो बीइंग एन आउटसाइडर, क्या आपको कंपनी की हर छोटी छोटी बात को क्रॉस चेक करने की जरूरत है या आप इंटरनल बातों पर रिलाई करके चल सकते हो? तो you can rely on that. Case का या सॉरी डॉक्ट्रिन का नाम डॉक्ट्रिन ऑफ इनडोर मैनेजमेंट। और ये किसके फेवर में काम कर रही है? कंपनी के आउटसाइडर, आउटसाइडर के फेवर में काम करती है। केस का नाम क्या आ गया था? Royal British Bank versus Turquand. तो बेटा ये डॉक्ट्रिन आउटसाइडर को प्रोटेक्ट तो करती है, पर क्या हमेशा प्रोटेक्ट करेगा? कुछ एक्सेप्शन है। कितनी एक्सेप्शन थी? चार। सबसे पहला, अगर लोन देने वाला पर्सन खुद एक डायरेक्टर था तब वो क्या कह सकते हैं, मुझे क्या पता एसआरओआर पास हुआ या नहीं? The answer is no, because उस केस में आपको नॉलेज की, सॉरी इरेगुलरिटी की नॉलेज थी। केस का नाम।
Harvard versus patent Ivory. अगला बेटा यहां पर एक्सेप्शन आ गया था आपका forgery, that is for example किसी के शेयर सर्टिफिकेट पर अगर जाली दस्तखत करके आपने किसी और को ट्रांसफर कर दिया तो ट्रांसफरी इंडोर मैनेजमेंट का बेनिफिट क्लेम नहीं कर सकता। केस का नाम Ruben versus Great Fingall Consolidated. अगला है जी नेग्लिजेंस या सस्पिशियस ट्रांजैक्शन, कि जी अगर कंपनी के नाम का चेक बैंक डायरेक्टर के पर्सनल अकाउंट में डलवा देगा तो बैंकर कल को ये नहीं कहते जी मुझे क्या पता डायरेक्टर ऑथराइज था या नहीं, क्योंकि यहां पर आपकी शीयर नेग्लिजेंस है। केस का नाम Underwood versus Bank of Liverpool. And finally बेटा चौथी एक्सेप्शन कौन सी आ गई थी? अल्ट्रा वायरस या इलीगल ट्रांजैक्शन। तो अगर आप आज आपने कोई इलीगल या अल्ट्रा वायरस काम किया तो आप इंडोर मैनेजमेंट का बेनिफिट क्लेम करते हो, उसको लीगलाइज नहीं कर पाओगे। तो दिस इज ऑल अबाउट आपका सेक्शन नंबर 5। और बेटा अगर आर्टिकल्स बना लिया और उनको ऑल्टर करना हो तो ऑल्टरेशन की बात कौन से सेक्शन में थी? 14। और बेटा आर्टिकल्स को ऑल्टर करने के लिए आपको क्या चाहिए होता है? एसआर, अनलेस एंड अनटिल आपने आर्टिकल्स को एंट्रेंच किया हो, वरना आपका काम एसआर से चल जाएगा। और अगर आप किसी भी प्राइवेट कंपनी को पब्लिक में कन्वर्ट कर रहे हो, एसआर के साथ साथ किसका अप्रूवल था? प्राइवेट को पब्लिक में कन्वर्ट करो, किसका अप्रूवल था? किसी का नहीं। पर पब्लिक को प्राइवेट बना रहे हो तो किसका अप्रूवल था? सीजी का अप्रूवल भी साथ में आपको लेना पड़ेगा। फाइलिंग आरओसी के पास 15 दिन में कर दीजिएगा, आपके आर्टिकल्स ऑल्टर हो जाएंगे। और कभी भी आप मेमोरेंडम या आर्टिकल को अगर ऑल्टर करते हो, क्या वो बात उसकी हर कॉपी में रिकॉर्ड करनी पड़ेगी? यस, ये बात कौन से सेक्शन में लिखी थी? 15। और अगर कभी भी कोई मेंबर अपनी कंपनी के पास अपनी ही कंपनी का मेमोरेंडम आर्टिकल मांगने आएगा तो क्या कंपनी को उसकी कॉपी फर्निश करनी पड़ेगी? कितने दिन में? 7 दिन में। कौन से सेक्शन में? सेक्शन नंबर 17। तो बेटा ये सारी बातें आपकी थी मेमोरेंडम एंड आर्टिकल। फिर एक छोटा सा सेक्शन मैंने पढ़ा था, सेक्शन नंबर 6, क्या कहता था वो? Act to override the memorandum and article. मतलब अगर आपने कंपनीज एक्ट के अगेंस्ट कोई भी बात किसी भी मेमोरेंडम, आर्टिकल, रिजोल्यूशन, कॉन्ट्रैक्ट में लिख दी, उसका कोई भी इंपैक्ट नहीं होगा। दैट इज आप एक्ट को कभी भी ओवरराइट नहीं कर सकते। एक्ट को ओवरराइट आप सिर्फ एक ही केस में कर सकते हो। कौन से केस में? अगर उसकी इजाजत खुद से कंपनीज एक्ट ने दे रखी है तभी आप एक्ट की बात को ओवरराइट कर पाएंगे। तो बड़े सारी बात हमने डिस्कस करी सेक्शन 6 तक। इसके बाद हमने कंपनी को इनकॉर्पोरेट करना सीखा था सेक्शन नंबर 7 में। कंपनी इनकॉर्पोरेट करने के लिए कौन सा फॉर्म फाइल होता है? स्पाइस प्लस आईएनसी 32। साथ में कुछ डॉक्यूमेंट्स आते हैं। मैड आप, एम से क्या बना? ए से, डी से। पहली डिक्लेरेशन किसने दी? दूसरी डिक्लेरेशन किसने दी? सब्सक्राइबर एंड फर्स्ट डायरेक्टर ने। ए से क्या बना फिर? एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, जब तक कंपनी रजिस्टर्ड ऑफिस एस्टेब्लिश नहीं करेगी। और पी से क्या बना? Particular of particular of first director and particular of interest of first director in other company. और अगर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स ओके है तो आरओसी इनको चेक करने के बाद आपको दे देगा सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। कौन से फॉर्म में? आईएनसी 11। तो बेटा आईएनसी 11 में आपका सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आ जाएगा, जिस पर क्या मेंशन होगा? सिन नंबर। और सिन नंबर कितने डिजिट्स का होता है? 21 डिजिट्स का अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है। और अगर बेटा आपने इनकॉर्पोरेशन से संबंधित जितने भी कागजात थे आपको उन्हें कब तक संभाल कर रखना पड़ेगा? लाइफ टाइम तक। और कहां पर संभाल कर रखना पड़ेगा? At the registered office only. And lastly बेटा यहां पर बात आ गई थी, अगर आप इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन देकर के कंपनी इंकॉर्पोरेट कराओगे तो 447 में तो आपकी लायबिलिटी आ जाएगी। साथ में कौन सी अथॉरिटी आपके अगेंस्ट ऑर्डर पास कर सकती है? एनसीएलटी। और एनसीएलटी क्या ऑर्डर पास कर सकता है? जो उसे सही लगे पास कर सकता है। फॉर एग्जांपल वो आपकी मैनेजमेंट बदल सकता है, वो आपका मेमोरेंडम बदल सकता है, वो आपका आर्टिकल बदल सकता है, वो आपको वाइंड अप करा सकता है, वो आपका स्ट्राइक ऑफ कर सकता है, या मेंबर की लायबिलिटी पर्सनल भी कर सकता है। ये पावर एनसीएलटी की है। पर एनसीएलटी कोई भी ऑर्डर पास करने से पहले क्या एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी भी देगा? तो आंसर इज यस। तो बड़ा इस तरीके से सेक्शन 7 में आकर के आप कंपनी इंकॉर्पोरेट करा सकते हो। और कंपनी इंकॉर्पोरेट करने का इफेक्ट क्या होगा?
कंपनी इंकॉर्पोरेट करने का effect, what is the effect of incorporation of the company? कौन से सेक्शन में लिखा था? सेक्शन 9 में। इफेक्ट क्या था? कंपनी क्या बन जाएगी? एक सेपरेट लीगल एंटिटी जिसकी परपेचुअल सक्सेशन वो होगी एक बॉडी कॉर्पोरेट। तो ये आ गया बेटा आपका effect of incorporation of the company. तो बेटा वही कंपनी के सारे फीचर्स यहां पर दोबारा से डिस्कस हुए। और जी जैसे ही आप कंपनी इंकॉर्पोरेट करोगे उसके मेमोरेंडम एंड आर्टिकल का इफेक्ट क्या होगा, ये भी पेपर में आया था सवाल, what is the effect of memorandum and article. तो ये हम क्या मानेंगे कि मेमोरेंडम और आर्टिकल को कंपनी ने और हर मेंबर ने अच्छे से पढ़ा हुआ है और उनके साइन उस मेमोरेंडम और आर्टिकल पर हो रखे हैं, जिसकी वजह से मेमोरेंडम और आर्टिकल में लिखी गई बातों के लिए कंपनी मेंबर के टुवर्ड्स बाउंड है और मेंबर कंपनी के टुवर्ड्स बाउंड रहेगा। पर क्या बेटा मेंबर आपस में डायरेक्टली एक दूसरे को स्यू कर सकते हैं? नहीं, उन्हें वो अधिकार किसके थ्रू एनफोर्स कराना पड़ेगा? कंपनी के थ्रू। और क्या मेमोरेंडम और आर्टिकल में लिखी गई बात की वजह से कंपनी आउटसाइडर के टुवर्ड्स बाउंड होगी? द आंसर इज नो। तो बेटा ये सारी बातें हमने डिस्कस करी सेक्शन नंबर 10। और बेटा आज के दिन अगर 2 नवंबर 2018 के बाद आप इंडिया में कोई भी कंपनी इंकॉर्पोरेट करते हो जिसकी शेयर कैपिटल है, तो वो इंकॉर्पोरेट होते ही ना तो बिजनेस स्टार्ट कर सकती है, ना ही कोई बोरोइंग कर सकती है, जब तक वो कितने काम ना कर दे। दो, दो कंप्लायंसेस उसे करने पड़ेंगे। कौन से दो कंप्लायंस? सबसे पहला उसे अपने रजिस्टर्ड ऑफिस का वेरिफिकेशन फाइल करना पड़ेगा सेक्शन 12 में, और दूसरा कंप्लायंस उसका एक डायरेक्टर आरओसी के पास एक डिक्लेरेशन फाइल करके क्या बताएगा कि हमारे जितने भी सब्सक्राइबर टू दी मेमोरेंडम ने जितने भी शेयर लेना एग्री किया था उन्होंने उस शेयर के ऊपर सारा पैसा पे कर दिया, और ये डिक्लेरेशन आपको कितने दिन में फाइल करनी होगी? 180 डेज ऑफ इनकॉर्पोरेशन। और ये बात आपके लिखी हुई है सेक्शन नंबर 10 ए। और अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो इस केस में भी पेनल्टी तो लगेगी, साथ में आरओसी आपका नाम स्ट्राइक ऑफ भी यहां पर कर पाएगा। तो ये सारी बातें बड़ा सेक्शन 10 ए की डिस्कस हुई। सेक्शन 11 तो हम ऑलरेडी लॉ से ओमिट कर ही चुके हैं। इसके बाद हम आ गए थे अपने सेक्शन नंबर 8। सेक्शन 8 किस चीज का था? अरे सेक्शन 8 किस चीज का था? सेक्शन 8 कंपनी। तो बेटा सेक्शन 8 कंपनी बनाने के लिए तीन कंडीशंस मेन चाहिए थी। कौन कौन सी? सबसे पहले आपको कैसा काम करना पड़ेगा? कोई चैरिटेबल काम आपको करना है। दूसरा, क्या आप अपने प्रॉफिट्स को डिविडेंड के फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट कर पाओगे? तो जी प्रॉफिट्स का करोगे क्या? अपने ऑब्जेक्ट्स को प्रमोट करने में इस्तेमाल करोगे। तो या तो बेटा आप कोई नई नई कंपनी को सेक्शन 8 बना सकते हो, वरना किसी एग्जिस्टिंग कंपनी को भी सेक्शन 8 में कन्वर्ट कर सकते हो। अगली बात यहां पर हमने जानी थी, सेक्शन 8 कंपनी जब आप बनाओगे उसे लिमिटेड कंपनी के सारे प्रिविलेजेस मिलेंगे। क्या एक पार्टनरशिप फर्म भी सेक्शन 8 कंपनी की मेंबर हो सकती है? द आंसर इज यस। और बेटा फ्यूचर में अगर आपको कभी भी सेक्शन 8 कंपनी के मेमोरेंडम या आर्टिकल को ऑल्टर करना है तो ऐसे केस में जो सेक्शन 13 14 में बात लिखी है वो तो चलेगी, साथ में अप्रूवल किसका लेना पड़ेगा? सीजी का। और क्या आप चाहो तो एक सेक्शन 8 कंपनी को नॉन सेक्शन 8 में कन्वर्ट कर सकते हो? ऐसे केस में बेटा एसआर के साथ साथ किसका अप्रूवल लेना पड़ेगा? आरडी। तो बेटा आप एसआर पास करते हो, आरडी के पास एप्लीकेशन देते हो, पब्लिक नोटिस देते हो, सबके ऑब्जेक्शंस आने के बाद आरडी फाइनल अप्रूवल देगा। दोबारा से एसआर पास करोगे मेमोरेंडम आर्टिकल ऑल्टर करने के लिए, और फाइनली आरओसी के पास फाइलिंग करके अपनी कंपनी को आप करा सकते हैं कन्वर्ट। और कन्वर्जन के टाइम आपकी कंपनी में जितने भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट थे वो तो सारे मेंबर के हो जाएंगे ना, नहीं बेटा वो प्रॉफिट कहां जाएंगे?
कन्वर्जन के टाइम पर IEPF, investors education and protection fund. और बेटा अगर आज के दिन आपने कोई सेक्शन 8 कंपनी बनाई है जो बनने के बाद सेक्शन 8 को तोड़ रही है, कंपनीज एक्ट को ब्रेक कर रही है, लाइसेंस की कंडीशंस को तोड़ रही है, दैट इज ये कंपनी तरीके से काम नहीं कर रही, तो क्या सीजी इसका लाइसेंस रिवोक कर सकता है? और रिवोक करने के बाद क्या वो उसका अमलगमेशन भी कर सकता है? तो बेटा कंपनी का अमलगमेशन करके उसके जो भी सरप्लस एसेट थे या तो किसी दूसरी सेक्शन 8 कंपनी को चले जाएंगे या कौन से फंड में चले जाएंगे, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी फंड। और क्या सीजी चाहे तो किसी किसी दूसरी कंपनी के साथ अमलगमेट भी कर सकता है। वो दूसरी कंपनी कैसी होनी चाहिए, सेक्शन 8 का डिफरेंट ऑब्जेक्ट हो सकता है? नहीं जी, ऑब्जेक्ट भी कैसा होना चाहिए, सेम, तो सीजी आप उसे अमलगमेट कर पाएंगे। तो दिस इज ऑल अबाउट आपका सेक्शन नंबर 8। इसके बाद बेटा हम आ गए थे अपने सेक्शन नंबर 18 पर, conversion of one type of company into another. Section 18 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था, इसने बस ये कहा किसी भी एक टाइप की कंपनी को दूसरे में बदलने के लिए आपको मेमोरेंडम और आर्टिकल को ऑल्टर करना पड़ेगा, तो उसके लिए आप मेमोरेंडम और आर्टिकल का सेक्शन 13 और 14 कर लेना कंप्लाई। जैसे ही आप कोई कंपनी को कन्वर्ट करोगे तो आरओसी आपको एक नया सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन देगा, आपकी कंपनी कन्वर्ट तो हो जाएगी पर पुरानी कंपनी की जितनी भी लायबिलिटीज थी बेटा कन्वर्जन की वजह से वो खत्म हो जाएगी और नई कंपनी के नाम में कंटिन्यू हो जाएंगी, नई कंपनी के नाम में उन्हें कंटिन्यू कर दिया जाएगा। दिस वाज ऑल अबाउट आपका सेक्शन नंबर 18। फिर आया था वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन जो लास्ट की क्लास में हमने डिस्कस किया था, सेक्शन नंबर 19। क्या कहता है भाई, क्या किसी भी सब्सिडरी को अपनी होल्डिंग का शेयर खरीदना अलाउड होगा? नहीं। होल्डिंग कंपनी अगर कोई अलॉटमेंट या ट्रांसफर कर भी दे वो भी होगा वॉइड। पर इस बात की कितनी एक्सेप्शन थी? तीन। पहले एक्सेप्शन क्या थी, सब्सिडरी कब शेयर खरीद सकती है? अगर उसे वो शेयर मिला हो as a legal representative of the deceased member of the holding company, तब आपके पास वो शेयर आ सकता है। या सब्सिडरी आपके पास वो शेयर आया एज अ ट्रस्टी, या आपने वो शेयर कब खरीदा हो सब्सिडरी बनने से पहले। और तीनों केसेस में वोटिंग राइट आपको कब कब मिलेगा? सिर्फ पहले दो केस में। ध्यान रखना तीसरे केस में सब्सिडरी को वोटिंग राइट यहां पर नहीं मिलता। फिर बेटा यहां पर आ गया था आपका सेक्शन नंबर 20 कि जी अगर कंपनी अपने मेंबर को या आरओसी को कोई डॉक्यूमेंट सर्व करना चाह रही है इन तरीकों से करोगे। आप कंपनी को कोई डॉक्यूमेंट सर्व करना चाह रहे हो तो कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस पर आप सर्व कर सकते हो। और अगर कोई मेंबर बेटा कंपनी को स्पेसिफिकली पैसा देकर कहे मुझे तो इसी पर्टिकुलर मेथड से नोटिस चाहिए, तो क्या कंपनी उसी मेथड से नोटिस भेजने को बाउंड है? The answer is yes. और जनरल मीटिंग का जो नोटिस होता है कंपनी सारे मेंबर्स को अलग अलग भेजती है, पर हर मेंबर पर कितने टाइम में उसे सर्व्ड मान लिया जाएगा? विद इन 48 आवर्स। फिर आया बेटा सेक्शन नंबर 21 की कंपनी के व्यापार अगर कोई डॉक्यूमेंट ऑथेंटिकेट करना है तो कोई भी केएमपी ये काम कर सकता है, वरना कोई भी ऑफिसर या एम्प्लॉय जिसको डायरेक्टर्स ने डेजिग्नेट कर रखा है वो भी कंपनी का कोई डॉक्यूमेंट साइन कर पाएगा। अगली बात बेटा यहां पर आ गई थी सेक्शन नंबर 22 की कंपनी के बिहाफ पर कोई भी cheque, bill of exchange, promissory note अगर साइन करना है तो कोई भी प्रिस्क्राइब्ड ऑफिसर इसको साइन कर पाएगा। पर अगर कंपनी के बिहाफ पर कोई पार्टनरशिप डीड वगैरह साइन करनी है तो बेटा वो साइन कर सकता है सिर्फ कोई अटॉर्नी, और अटॉर्नी को उसके लिए मिलना चाहिए ऑथराइजेशन, दैट इज अटॉर्नी होना चाहिए ऑथराइज्ड। उसको वो ऑथराइजेशन कैसे मिलेगा? या तो कंपनी अपनी कॉमन सील लगाकर ऑथराइज कर सकती है, वरना कम से कम कितने डायरेक्टर के साइन? दो, या अगर कंपनी में सीएस हो तो एक डायरेक्टर और सीएस के साइन से आप ये वाला काम कर पाएंगे। दिस इज ऑल अबाउट आपका चैप्टर नंबर 6। और सुनो, चलिए, तो ये आपका पूरा सिलेबस हो बेटा। हम क्लास में फास्ट पेस पर इसको 1 आवर में रिवाइज कर पाए तो मैं इतना मानकर चलता हूं अगर आप घर पर हाफ डे या 1 डे लॉ को डिवोट कर दोगे तो अब तक हमने जितना पढ़ा है वो आप कंफर्टेबली रिवाइज कर पाओगे। हाँ जी, कोई डाउट यहां पर?
क्या बता दूं? सेक्शन 22 उसने बस बेटा इतना कहा कि कंपनी के बिहाफ पर कोई भी चेक वगैरह साइन करना है, कोई भी ऑथराइज्ड ऑफिसर साइन करेगा। कंपनी के बिहाफ पर कोई भी पार्टनरशिप डीड अगर साइन करनी है, वो साइन करेगा कंपनी का कोई भी लीगल रिप्रेजेंटेटिव या अटॉर्नी। पर कोई भी अटॉर्नी ऐसे उसे साइन नहीं कर सकता, उसे कंपनी से ऑथराइज होना पड़ेगा। अब वो ऑथराइजेशन उसे कैसे मिलेगा? या तो कंपनी अपनी कॉमन सील एक पेपर पर लगाकर कहेगी हाँ जी मैंने अटॉर्नी को ऑथराइज कर दिया, या बेटा पावर ऑफ अटॉर्नी पर दो डायरेक्टर साइन करके कहेंगे कि जी कंपनी के बिहाफ पर हम इस लॉयर को ऑथराइज कर रहे हैं, या एक डायरेक्टर और एक सीएस साइन करके कहेगा हम ऑथराइज कर रहे हैं। अटॉर्नी आप लॉयर मान लीजिए, एक लीगल रिप्रेजेंटेटिव जो कंपनी के बिहाफ पर उसके लीगल डॉक्यूमेंट्स को साइन करके जिसको कंपनी ने ऑथराइज किया। तो सिनोनिम आप लॉयर की तरह मान लीजिए, बाकी अटॉर्नी का लॉयर होना मैंडेटरी नहीं है, वो कोई भी पर्सन हो सकता है जिसको कंपनी ऑथराइज कर रही है। डीड, वो वाली बात सिर्फ आपकी partnership deed, sale deed, deeds पर अप्लाई करेगी ओनली। हाँ जी, और कोई डाउट यहाँ पर? एक बार मैं लाइव स्टूडेंट्स का भी डाउट ले लूं अगर कोई डाउट आ रहा है। सॉरी, दोनों चैप्टर कितने मार्क्स के आते हैं बेटा? ऐसा कोई सेट पैटर्न नहीं है कि इंस्टीट्यूट ने कह रखा है दस ही नंबर के आएंगे, पांच ही नंबर के आएंगे, बट पास्ट ट्रेंड को अगर आप देखेंगे तो लगभग आठ से दस नंबर तो डेफिनेटली कैरी करेंगे। बाकी ये नंबर बीस में भी जा सकता है और इंस्टीट्यूट का मन करे तो एक भी सवाल ना पूछे, तो कोई पैटर्न ऐसा नहीं है। हाँ, दस एक नंबर के तो आपको जरूर देखने को मिल जाएंगे। <clears throat>